खुजली होने के कारण। खुजली होने का सबसे प्रमुख कारण शरीर में दूषित द्रव का जमा हो जाना है। जब रक्त में दूषित द्रव मिल जाते हैं तो दूषित द्रव शरीर की त्वचा पर छोटे छोटे दानों के रूप में निकलने लगते हैं। शरीर के ठीक प्रकार से सफाई न करने के कारण भी खुजली हो जाती है। पाचन तंत्र खराब होने के कारण भी खुजली रोग हो सकता है, क्योंकि पाचन तंत्र सही से न काम करने के कारण शरीर के खून में दूषित द्रव फैलने लगते हैं, जिसके कारण खुजली हो सकती है। अधिक दवाइयों का सेवन करने के कारण भी खुजली हो सकती है। खुजली रोग का उपचार करने के लिए रोगी व्यक्ति को दो तीन दिनों तक केवल फलों और साग सब्जियों का रस पीना चाहिए और साथ ही रोगी व्यक्ति को गर्म पानी से एनिमा क्रिया करनी चाहिए ताकि पेट साफ हो सके। इसके बाद कम से कम सात दिनों तक फलों का रस, साग सब्जियों का सेवन करना चाहिए और सप्ताह में एक बार भाप स्नान लेना चाहिए। खुजली रोग से पीड़ित रोगी को सप्ताह में कम से कम तीन बार अपने पूरे शरीर पर मिट्टी की गीली पट्टी का लेप करना चाहिए और धूप में बैठना चाहिए। जब लेप सूख जाए तब रोगी को एक टब में पानी भरकर उसमें 30 मिनट तक बैठकर स्नान करना चाहिए। खुजली रोग से पीड़ित रोगी को खुली हवा में घूमना चाहिए और गहरी सांस लेनी चाहिए। और हरे रंग की बोतल का सूर्य तप्त जल, मतलब सूर्य से तपा हुआ जल 25 मिलीलीटर की मात्रा में दिन में रोजाना चार बार पीना चाहिए। खुजली की फुंसियों को मक्खी आदि से बचाने के लिए उन पर नारियल के तेल में नींबू का रस मिलाकर लगाना चाहिए। खुजली के रोगी को सुबह के समय में नीम की चार से पाँच पत्तियां चबानी चाहिए, इससे उसकी खुजली की फुंसियां जल्दी ठीक हो जाती हैं। और रोगी को पानी में नीम की पत्तियां डालकर उस पानी को उबालकर फिर पानी में से नीम की पत्तियों को निकालकर पानी को गुनगुना करके प्रतिदिन दिन में उस पानी से दो बार स्नान करने से खुजली जल्दी ही ठीक हो जाती है। खुजली के रोगी को क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। खुजली रोग से पीड़ित रोगी को अधिक मात्रा में फल जैसे संतरा, सेब, अंगूर और सब्जियों में हरा चना, मूली, पालक का अधिक सेवन करना चाहिए। रोगी व्यक्ति को चने के आटे की रोटी, शहद, कच्चा दूध, मट्ठा आदि चीज़ों का सेवन करना चाहिए। नींबू के रस को पानी में मिलाकर प्रतिदिन दिन में कम से कम पाँच बार पीना चाहिए। खुजली के रोगी को शक्कर या मीठी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए और अधिक मसालेदार खाना नहीं खाना चाहिए, साथ ही अधिक नमक का भी सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।